अरे फैंटा सिंह, तुझे पता है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को सबसे बड़ा Fantasy क्वेश्चन उठने वाला है। क्या ऋषभ पंत को हमारे Fantasy लाइनअप में लेना चाहिए या नहीं?
अरे पॉकेट रॉकेट है वो, खेलता है तो स्कोर सीधा आउट ऑफ द वर्ल्ड।
अरे पॉकेट रॉकेट तो है ही, लेकिन आप सरप्राइज होंगे जब आप उनकी क्रेडिट प्राइस और Fantasy Gully रेटिंग को कंपेयर करोगे तो।
अरे फुटेज गाना बंद करना यार, शो का काउंटडाउन छोड़, सीधा टेक ऑफ करते।
Welcome to match number 20 which is Delhi versus Hyderabad. क्या काव्या मरन की हजार वॉट की स्माइल फिर चमकेगी या दिल्ली भारी होगी?
हम्म, अब Hyderabad की सीईओ स्माइल करेगी या नहीं, ये तो अमित मिश्रा या फिर राशिद खान इनके नक्षत्र ही बता सकते हैं, यानी इनके स्पिन। क्यों? क्योंकि चेन्नई की जो पिच है वो तो स्पिन पे काफी मेहरबान रही है पिछले मैच में भी, और हर मैच में ऐसे स्पिनर्स विकेट लेते जा रहे हैं और हमें ऐसा लगता है कि आगे भी यही सिलसिला चालू रहेगा।
सिलसिला ये स्पिनर्स का चालू रहेगा, इसीलिए अभिषेक शर्मा एक अच्छे पिक बन सकते हैं। अब अभिषेक शर्मा क्या है कि लेफ्ट आर्म स्पिन का ऑप्शन देते हैं आपको, बैटिंग एबिलिटी भी है और एक्स फैक्टर भी काफी अच्छा है।
बिल्कुल।
तो अगर इनका दिन अच्छा जाए, इनको टर्न मिले, बैटिंग करने का थोड़ा मौका भी अगर मिल जाए, तो ये आपको ढेर सारे Fantasy पॉइंट्स भी दे सकते हैं।
फैंटा सिंह, ये क्या कर रहे हो?
अरे डिस्टर्ब मत करो यार, टेलीस्कोप में देख रहा हूँ।
क्या?
अरे वाह, Top picks में इतने बड़े सितारे तो टेलीस्कोप में देखना ही पड़ेगा ना यार।
Rashid Khan, Shikhar Dhawan, David Warner and Amit Mishra, ये तो सारे हमारे Top picks में हैं, लेकिन क्या खलील अहमद को ले जाना चाहिए Top picks में?
ओ जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि ये लेफ्ट आर्म बॉलर हैं तो लेफ्ट आर्म बॉलर से तो वैसे ही मुझे प्यार है, ये आपको एक्स्ट्रा विकेट्स देते हैं वो एंगल के वजह से। और मुझे पता है हम नंबर्स में जाते हैं तो Fantasy Gully इन्हें एवरेज पॉइंट सिर्फ 20 दे रहा है, लेकिन इस लीग के उभरते सितारे हैं, पिछले दो मैच में 87 और 32 पॉइंट दिए हैं। हाँ थोड़ा एवरेज ऊपर नीचे हो रहा है, लेकिन कॉन्स्टेंसी देखो ना, अगर आप एवरेज निकालोगे तो 60 के आसपास आ रहा है। और जब शिखर धवन और डेविड वार्नर, ये दो इतने भारी भड़कम प्लेयर है क्रेडिट्स के हिसाब से, ये सिर्फ आपको 8 में मिल रहे हैं, 8 है ना बिल्कुल बराबर, जी हाँ, तो क्वालिटी बजट पिक है, तो इसीलिए मेरी तरफ से ग्रीन फ्लैग।
देखिए मेरे लिए भी ग्रीन फ्लैग है, मैं तो अग्री करता हूं कार्तिक से यार, मैं तो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इनसे। दूसरी बात यह है कि जैसा इन्होंने बोला कि वैरायटी है, left arm pace bowling option है,
एक बार फिर से बोल सकते हो ना, यकीन नहीं आया, आप अग्री कर रहे हैं।
करता हूं मैं, लेफ्ट आर्म बॉलिंग ऑप्शन है, वैरायटी देते हैं, और तो और तीन मैचेस में छह विकेट हैं, ये नंबर्स अगर आपको कुछ बोलते हैं वो ये है कि डेफिनेट टॉपिक है खलील अहमद।
और एक और ऐसे क्वालिटी बजट प्लेयर है मेरे पास और वो है दिल्ली के ललित यादव। तो अगर आप इनका क्रेडिट वैल्यू देखें तो आठ है, तो क्यों ना हो आपके टीम में, श्योरली होने चाहिए। ऑन एन एवरेज आपको Fantasy पॉइंट्स देते हैं 67, which is very good.
बिल्कुल बिल्कुल सही पकड़े हैं। और ललित यादव के बारे में अगर बात की जाए तो थोड़े अंडर द रेडार जाते हैं, जैसे नेपच्यून प्लैनेट रहता है उस पर फोकस रहता नहीं है, बट अगर देखने की कोशिश की जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट किरदार निभाते हैं आपकी Fantasy टीम में ललित यादव।
अरे भाई लोग, ये सब ब्रह्मांड की बातों में मेरे पॉकेट रॉकेट के बारे में कौन बात करेगा यार। अरे भाई लोग, पंत क्या प्लूटो की तरह है, कभी प्लेनेट और कभी नॉट अ प्लेनेट।
हाँ भाई, तो वो होने चाहिए या नहीं?
अब देखो 9.5 की क्रेडिट लेके ऋषभ पंत आते हैं इस टूर्नामेंट, तो वो बहुत ही एक्सपेंसिव क्रेडिट है ऑल टुगेदर। उसके बाद अगर आप देखें तो उनकी जो Fantasy Gully रेटिंग है वो सिर्फ 6.6 है। तो क्या है कि उनकी क्रेडिट और उनकी जो वैल्यू है वो कुछ मैच नहीं करती। तो उस हिसाब से देखा जाए तो अगर इतने एक्सपेंसिव क्रेडिट हैं और अगर रिटर्न्स नहीं दे रहे हैं कार्तिक, तो यार क्या ही बोल सकते हैं।
कुछ नहीं, थोड़ा फुटेज कम कर सकते हैं, सीधा सीधा बोल सकते हैं रेड फ्लैग। और उसके लिए रीजन ये है कि यहाँ पर अगर आप अपने Fantasy Gully 11 पे जाओगे ना, अगर आप अपनी टीम बनाओगे और सिर्फ कोई भी प्लेयर पे क्लिक करोगे तो आपको उसके Fantasy स्टैट्स मिल जाएंगे। तो ऋषभ पंत पे क्लिक कीजिए, आपको पता चलेगा सिर्फ 71 पॉइंट्स दिए हैं। अब जहां तक एक्सपीरियंस और कंसिस्टेंसी का सवाल है, मैं जानता हूं केन विलियमसन अभी अभी आए हैं, लेकिन मैं उन पे अपना भरोसा जताना चाहूंगा, तो मैं ऋषभ पंत की जगह केन विलियमसन को लूंगा।
अरे भाई लोग, ये स्टेटिस्टिक वटिस्टिक ना बड़ी अनइमोशनल चीज है यार, मेरे पंत पर ग्रह बनकर बैठ गई है यार ये।
ये ग्रहण वगैरह छोड़ो, फुल मून की तरफ बढ़ते हैं। आइए देखते हैं कि हमारे एफ जी बेस्ट 11 में क्या क्या है। हमारे सारे top picks F G best 11 में हैं और आपको दोबारा बताना चाहूंगी कि एफ जी बेस्ट 11 रिस्क और सेफ्टी का एक सुपर बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है, जिसमें आपको मिल रहा है, देखिए Bairstow is in the wicket keeper section but Pant का नाम यहां नहीं है।
जी, और इसी लॉजिक के बेसिस पर यहाँ पे एक और नाम है जिनका नाम है आवेश खान। अब आवेश खान जो है ना डबल सैटेलाइट की तरह है, अगर चले तो आपको बहुत ही ज्यादा पॉइंट्स देंगे, 66 पॉइंट्स देते हैं ये ऑन एन एवरेज, लेकिन उनकी एक्स फैक्टर बहुत ही हाई है। तो अगर नहीं चले तो आपको नुकसान है, लेकिन अगर चले तो फिर बोनस पॉइंट्स आपको डेफिनेटली मिल सकते हैं।
और ये टीम यार काफी सही तो है, बट एक ही चीज है कि बहुत लोग पृथ्वी शॉ को अपनी टीम में लेना चाहते हैं और उसके बहुत सारे रीजंस हैं। पहली बात तो ये कि उनकी जो एक्स फैक्टर है वो काफी हाई है, और दूसरी बात ये कि शिखर धवन के साथ अच्छी पार्टनरशिप लग जाती है उनकी।
तो क्यों ना हम शॉ को हेलीज कॉमेट की तरह सीधा इन कर देते हैं।
Fantasy Gully ऐप का एक सबसे पावरफुल फीचर है वो ये है कि आप अपने पसंद के किसी भी प्लेयर को इन कीजिए और आपको हमारा Fantasy Gully app best team combination देगा इंक्लूडिंग that player. जैसे कि अगर आप पृथ्वी शॉ को इन करते हो तो आपको एक नई टीम का कॉम्बिनेशन मिलेगा including Prithvi Shaw. How cool is that?
Well, तो इनके टीम में और ये एफ जी बेस्ट 11 टीम में एक ही डिफरेंस है और वो है केन विलियमसन का। अब देखिए, जैसा कार्तिक ने बताया कि अभी तक उतने चांसेस नहीं मिले हैं, but Kane Williamson international ability, class, quality लेके आते हैं, तो उनसे आप Fantasy पॉइंट्स की उम्मीद बिल्कुल कर सकते हैं।
अरे भाई लोग, ये पृथ्वी शॉ ना आजकल हेलीस कॉमेट जैसा हो गया यार, कभी कभी स्पेशल अपीयरेंस करता है। <laughs>
वैसे एक और प्लेयर है जो मेरे हिसाब से बैट्समैन बनना मंगल बनकर बैठ सकते हैं और वो है दक्षिण अफ्रीका के कगिसो रबाडा। अब मुझे इस एफ जी इलेवन में कगिसो रबाडा को किधर से भी लाना है तो मैं क्या करूं? मुझे सिर्फ ऐप पे जाना है और वो इन आउट फीचर यूज करना है। अब जैसे ही मैं कगिसो रबाडा के साइड में इन फीचर दबाता हूं तो मुझे अपने आप एक बॉलिंग फोकस टीम मिल जाती है। अब चेन्नई का पिच है तो यहां पर बॉलर ज्यादा चलेंगे ऐसा मुझे लगता है, तो मेरे लिए ये परफेक्ट है।
अरे मतलब मेरे जैसा मैच में कमजोर भाई लोग एफ जी ऐप जरूर डाउनलोड करो Fantasy Gully डॉट कॉम से।
और Fantasy Gully ऐप आपको ये भी बताता है कि ऐसे कौन से पूल हैं जो आप अपने बजट में खेल सकते हैं और बेस्ट रिटर्न्स पा सकते हैं।
और तो और ये जो Indian T20 League जिसके बारे में हम इतना बात कर रहे हैं, ये सिर्फ एक ही Cricket का टूर्नामेंट है। Fantasy Gully वेबसाइट और ऐप पे आपको दुनिया भर की जो बाकी Cricket हो रही है, जैसे जिम्बाब्वे वर्सेस पाकिस्तान हो गई और E ECS T10 Vienna हो गया, सुपर 50 कप हो गया, ऐसे बहुत सारे दुनिया भर की Cricket की Ultimate Fantasy Analysis सिर्फ Fantasy Gully डॉट कॉम और ऐप पे।
सही बताया बाबा, और काफी इंटेलिजेंट है हमारा Fantasy Gully का ऐप और इसका लॉजिक। तो इसी लॉजिक से चलिए देखते हैं कि Captain Vice Captain Picks क्या है।
देखिए, एफ जी बेस्ट 11 के जो Captain हैं वो बेस्टो हैं और Vice Captain डेविड वार्नर। तो अब तो काव्या मरन तो बहुत ही हैप्पी होंगी क्योंकि Hyderabad के ही दो पिक्स हैं हमारे पास।
हैप्पी तो मैं भी हूं। हाँ हाँ जी बिल्कुल, आपने सही देखा और सुना, मैं हैप्पी हूँ बाबा शीश के चॉइसेस से। लेकिन क्योंकि ये चेन्नई का पिच है, अब नॉर्मली हम लोग बेस्टो और वार्नर के साथ ही जाते हैं कौन सा भी Hyderabad का मैच होगा तो, लेकिन इस पिच पे क्योंकि शिखर धवन बहुत ही अच्छे फॉर्म में है तो वो मेरे Captain रहेंगे। और क्योंकि स्पिन यहां पर ज्यादा बोलबाला दिखाने वाला है, राशिद खान द चैंप मेरे Vice Captain.
Thank you Babashish, thank you Kartik. आप हमें Fantasy की दूर दराज डीप स्पेस में एक राइड करा के लाए हैं और फिलहाल रॉकेट जो है वो वापस धरती पर लैंड कर रहा है। उम्मीद है आपको आज का एपिसोड बहुत ज़्यादा पसंद आया हो। कल की मैच है बिटवीन पंजाब एंड कोलकाता, लेकिन उससे पहले आपको याद दिला दूं कि मास्क ज़रूर पहनिए, सोशल डिस्टेंसिंग ज़रूर रखिए, अपने हाथ सैनिटाइज ज़रूर कीजिए और अपने और अपना बिल्कुल ध्यान रखिए। Up till then, bye bye.
Bye.
Fantasy gaming में आपकी performance out of this world होनी चाहिए, आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। तो इसीलिए Fantasy Gully के यूट्यूब पेज को Subscribe karo, Bell Icon को दबाना मत भूलिए और हमारे इंस्टाग्राम के प्रोफाइल को भी लाइक करो अभी के अभी। The countdown starts 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ting ting.